मैं स्वागत करता हूँ आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पे। आज हम लोग बात करने वाले हैं JBF INDUSTRIES LIMITED share के बारे। बावन वीक की हाई की बात करें तो पचास रुपये तीस पैसा है, बावन वीक की लो की बात करें तो आठ रुपये पच्चीस पैसा है। एक मंथ रिटर्न की बात करें तो 11.39% की नेगेटिव रिटर्न है। वन ईयर रिटर्न की बात करें तो 145.61% का पॉजिटिव रिटर्न है। हम लोग थ्री आवर के चार्ट से लेके मंथली चार्ट तक एनालाइज करके जानेंगे टारगेट और स्टॉप लॉस। और किसी भी न्यूज़ की कोई भी बात मैं नहीं करूँगा, मैं न्यूज़ पे वीडियो नहीं बनाता हूँ, ठीक है फ्रेंड। और अगर आप लोग मेरे चैनल पे नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए हम लोग टारगेट को एनालाइज करते हैं। इसका जो फर्स्ट टारगेट होगा थ्री आवर के चार्ट पैटर्न पे वो होगा तेईस रुपये पंद्रह पैसे का। और सेकंड जो टारगेट होगा वो होगा चौबीस रुपये बीस पैसे का। और थर्ड जो टारगेट होगा वो होगा पच्चीस रुपये पंद्रह पैसे का, पच्चीस रुपये पंद्रह पैसे का, ठीक है फ्रेंड। अब हम लोग बात करेंगे स्टॉप लॉस की। तो फर्स्ट स्टॉप लॉस जो होगा वो होगा इक्कीस रुपये पैंतालीस पैसे का। सेकंड जो स्टॉप लॉस होगा वो होगा बीस रुपये पचहत्तर पैसे का। और थर्ड जो स्टॉप लॉस होगा वो होगा उन्नीस रुपये सत्तर पैसे का, ठीक है फ्रेंड। अब हम लोग बात करेंगे डे कैंडल पे। डे कैंडल पे डे कैंडल पे जो फर्स्ट टारगेट होगा वो होगा बाईस रुपये पचासी पैसे का। इसका जो सेकंड टारगेट होगा वो होगा पच्चीस रुपये पचास पैसे का। और इसका जो थर्ड टारगेट होगा वो होगा सत्ताईस रुपये साठ पैसे का, ठीक है फ्रेंड। अब हम लोग बात करेंगे इसके स्टॉप लॉस की। तो फर्स्ट स्टॉप लॉस होगा इक्कीस रुपये पचास पैसे का। इसका सेकंड जो स्टॉप लॉस होगा वो होगा उन्नीस रुपये का। और थर्ड जो स्टॉप लॉस होगा वो होगा सोलह रुपये पैंतालीस पैसे का, सोलह रुपये पैंतालीस पैसे का, ठीक है फ्रेंड। अब हम लोग बात करेंगे वीकली कैंडल पे। वीकली कैंडल पे इसका जो फर्स्ट टारगेट होगा वो होगा तेईस रुपये पंद्रह पैसे का। इसका जो सेकंड टारगेट होगा वो होगा तीस रुपये तीस रुपये पचास पैसे का। और इसका जो थर्ड टारगेट होगा वो होगा छियालीस रुपये तीस पैसे का, ठीक है फ्रेंड। अब हम लोग बात करेंगे इसके स्टॉप लॉस की। तो इसका फर्स्ट स्टॉप लॉस होगा चौदह रुपये सत्तर पैसे का।
चौदह रुपये सत्तर पैसे का। और इसका जो सेकंड स्टॉप लॉस होगा वो होगा सात रुपये पैंतीस पैसे का। मैंने इसमें दो ही स्टॉप लॉस रखा है फ्रेंड। तो चलिए अब हम लोग बात करेंगे मंथली कैंडल पे। मंथली कैंडल पे इसका जो फर्स्ट टारगेट होगा वो होगा बाईस रुपये पैंसठ पैसे का, मतलब सेम यहीं पे थोड़े ऊपर यहाँ पे। और इसका जो सेकंड टारगेट होगा वो होगा तीस रुपये पच्चीस पैसे का। और इसका जो थर्ड टारगेट होगा वो होगा छियालीस रुपये पाँच पैसे का, छियालीस रुपये पाँच पैसे का। अब हम लोग बात करेंगे इसका स्टॉप लॉस की, तो इसका फर्स्ट स्टॉप लॉस होगा चौदह रुपये पैंतालीस पैसे का। इसका जो सेकंड स्टॉप लॉस होगा वो होगा छः रुपये पचासी पैसे का। ठीक है फ्रेंड, तो आशा करता हूँ फ्रेंड वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। तो मिलते हैं फिर हम लोग नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।